Welcome to module number six. Module number six में हम लोग हम लोगों का टॉपिक है Introduction To Own Blogging. तो कंटेंट राइटिंग के इस मास्टर कोर्स में आप सभी का स्वागत है और Module number 6 में आप सभी का स्वागत है। तो फिलहाल हम लोग सीखने वाले हैं, हम लोगों का टॉपिक है Introduction To Own Blogging. तो देखो यार, सबसे पहले तो आप लोग देखो ब्लॉग्स होते क्या हैं, ठीक है। तो जितने भी वेबसाइट देखते हो आप इंटरनेट पे, चाहे वो कोई न्यूज़ वेबसाइट हो, कोई ट्रिक्स के वेबसाइट हो, कोई एजुकेशन वेबसाइट हो, कोई मेडिकल वेबसाइट हो, ठीक है, तो वो सब ब्लॉग्स कहलाते हैं। और वेबसाइट से मेरा मतलब ई कॉमर्स वेबसाइट नहीं, उसको हम लोग ब्लॉग नहीं कह सकते हैं। ब्लॉग बेसिकली वो है जहाँ पे हम लोग को इन्फॉर्मेशन मिलता है। अगर फॉर एग्जांपल अगर हम लोग कोई अपना स्टडी मटेरियल ढूंढते हैं, ठीक है, फिर हमें कोई वेबसाइट मिलता है कुछ भी, study twenty four hours dot com, ऐसे बहुत सारी वेबसाइट मिलते हैं। तो उनमें हमें क्या होता है, स्टडी मटेरियल या फिर उस पर्टिकुलर टॉपिक का आंसर मिलता है। ओके, तो वो जो आंसर लिखा हुआ रहता है तो उसको एक्चुअली हम लोग ब्लॉग कहते हैं। उस टाइप के वेबसाइट्स या ब्लॉग्स को ब्लॉग कहते हैं, ठीक है। अब आ, कोई न्यूज़ लिखा हुआ रहता है बहुत लंबा चौड़ा, तो उन उन टाइप के वेबसाइट्स को हम लोग ब्लॉग कहते हैं। ऐसा नहीं कि फ्लिपकार्ट अमेजोन ब्लॉग कहा जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली ब्लॉग्स वो होते हैं। अब आप लोगों ने गौर किया होगा, एक मिनट, जैसे एग्जांपल के लिए मैं आपको दिखाता हूँ study twenty four hours dot com, okay, ठीक है। मैं यहाँ पे एक लिंक ओपन करता हूँ इनका। आप लोगों ने देखा होगा बहुत बार कि आप लोग कभी किसी वेबसाइट में विज़िट करते हो, तो वेबसाइट में विज़िट करते हो तो वहाँ पे आपको एड्स नज़र आते हैं, ठीक है। आप देखना बहुत सारे गूगल के, फिर बहुत सारे टाइप के एड्स होते हैं जो आपको नज़र आएंगे। देखिए यहाँ पे ऐड चल रहा है, ठीक है। तो ये सब बेसिकली एड्स होते हैं और इन ऐड के थ्रू ही जो वेबसाइट के ओनर्स होते हैं वो पैसा कमाते हैं। मैं आपको बताता हूँ कैसे। जैसे कि मैंने आपको आ, शायद मैंने आपको बताया नहीं है, बट ठीक है मैं आपको अभी बताता हूँ कि जैसे ये मैंने ये जो पर्टिकुलर वेबसाइट ओपन किया है ये ब्लॉग कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे आ, कुछ इन्फॉर्मेशन दिया गया हमें और हम लोग इसको पढ़ने के लिए विजिट करते हैं। तो आपको भी डिसाइड करना है कि आपको किस टाइप के वेबसाइट या किस टाइप के ब्लॉग बनाना है जहाँ पे आप लोग अपने ब्लॉग में ये एड्स को चला सकते हो। ये बेसिकली गूगल के एड्स हैं, गूगल इनके वेबसाइट्स में देते हैं। और होता क्या है अब आप देखिए, फॉर एग्जांपल ये जो study twenty four hours dot com ये वेबसाइट है, तो इसका ओनर क्या किया है, इसका ओनर सबसे पहले तो आ, लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन दिया, ठीक है। जैसे ये इन्फॉर्मेशन है लोगों के लिए। अब क्योंकि ये लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन दिया उस ओनर ने, तो क्या होता है कि हम लोग गूगल में सर्च करते हैं किसी भी चीज़ को, जैसे इस पर्टिकुलर टॉपिक को हम लोग सर्च करेंगे गूगल में, ठीक है, तो हमें ये वेबसाइट का लिंक मिलेगा। तो हमने मान लीजिए कि इस वेबसाइट को विजिट किया, अब विजिट किया तो यहाँ पे ऐड रन हो रहे हैं, ओके। अब ऐड रन हो रहे हैं तो ऐसा हो सकता है कि हज़ार जन पूरे दिन में इस वेबसाइट को विजिट किया, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं हज़ार जन विजिट किया इस वेबसाइट को, तो क्या होगा कि कहीं ना कहीं पचास लोग तो आराम से इन एड्स पे क्लिक करेंगे, ओके, क्योंकि ये जो एड्स होते हैं हमारे इंटरेस्ट के मुताबिक होते हैं। आपने देखा होगा कभी आप फ्लिपकार्ट अमेज़न में कुछ सर्च करते हो और दो दिन बाद आप किसी ब्लॉग को ओपन करते हो तो आपको वहाँ पे देखने को मिलता है वो सेम चीज़, वो आपको ब्लॉग में एडवर्टीज़मेंट में देखने को मिलता है। तो बेसिकली वही होता है कि 50 लोग तो क्लिक करेंगे ही। अब 50 लोग अगर क्लिक करेंगे तो कहीं ना कहीं हम लोग अगर लमसम अमाउंट निकालें तो वो पाँच डॉलर से लेके दस डॉलर तक का बनता है, यानी कि आराम से आपका साढ़े तीन सौ से लेके करीबन करीबन छः सौ सात सौ जैसा रुपीस बन जाता है ओनली हज़ार विजिटर में, ठीक है। हज़ार विजिटर में और भी ज़्यादा जा सकता है, ऐसा बात नहीं है। तो बेसिकली वही होता है कि आप लोग अगर अपना ब्लॉग बनाते हो और अच्छे कंटेंट लिखते हो जो लोग बहुत ज़्यादा सर्च करते हैं, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा विजिटर्स आएंगे। मैं हज़ार तो मैंने जस्ट एग्जांपल के लिए बोला, ठीक है। तो जितने ज़्यादा विजिटर उतने ज़्यादा आप पैसे अर्न कर पाओगे, और जितने अच्छा आर्टिकल आप लोग लिखोगे, ये जो लिखा हुआ है ना, ये सब आप लोगों को अच्छे से लिखना है, तब जाके आपका जो ब्लॉग होगा वो गूगल पे सर्च रिजल्ट पे आएगा, ठीक है। तब आप लोग आ, कमा सकते हो बहुत सारे पैसे भर भर के, ठीक है। तो मैंने आपको समझाया ये सब होता है अपना ब्लॉगिंग, ये सब होता है, ठीक है। आ, ऐसे बहुत सारे होते ही हैं, जैसे वीट्रिक्स भी एक है, तो इसको भी ओपन करके एक बार दिखा देता हूँ। तो देखिए बेसिकली इसको ओपन करके दिखा देता हूँ, ये एक ब्लॉग पोस्ट है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, ये देखिए ऐड आ गया। तो बेसिकली ये सब ऐड में जो क्लिक करते हैं, ऐड में क्लिक करने से ही इन जो वेबसाइट के ओनर्स होते हैं उनको पैसा जाता है, ठीक है। तो I hope आप समझ रहे हो इस इस टाइप के वेबसाइट, इस टाइप के ब्लॉग्स को हम लोग ब्लॉग कहते हैं, जहाँ पे लोगों को इन्फॉर्मेशन मिलता है और वो इन्फॉर्मेशन के रिटर्न में वेबसाइट ओनर्स को आ, इन ऐड के, के ऊपर क्लिक आने पे जो रेवेन्यू जनरेट होता है वो उसका शेयर मिलता है, ठीक है। तो I hope आप समझ रहे हो इस चीज़ को, बहुत ही ईजी और अच्छा चीज़ है जो मैंने आपको अभी बताया। तो मॉड्यूल नंबर सेवन में आप लोग और भी अच्छे से इस चीज़ को समझोगे, ओके। और I hope आपको ये वीडियो पसंद आया। फ़िलहाल के लिए ज़्यादा कुछ है नहीं, आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। और भी अगर एग्जांपल चाहिए तो न्यूज़, किसी भी न्यूज़ वेबसाइट में चल जाओ, आप लोगों को एग्जांपल मिल जाएगा, वो सब भी ब्लॉग कहलाते हैं, ठीक है। तो फिलहाल हम लोग इस कोर्स में आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते बढ़ते हम लोग देखते हैं कि किस तरीके से क्या हो रहा है। आगे जैसे बढ़ोगे आप लोग वैसे ही आप लोग को हर एक चीज़ समझ में आएगा। सो don't worry अगर अभी कुछ कन्फ्यूज़न हो रहा है तो, बट आगे आगे देखिए सब आपको क्लियर हो जाएगा। तो thank you इस मॉड्यूल में, चलिए आगे बढ़ते हैं।